नमस्कार, Dwivedi Ji Ka Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बैगन आलू का भरता। तो चलिए किस तरह से बनाते हैं, कैसे बनाते हैं कि बिल्कुल अलग फ्लेवर में बनके हमारा चोखा तैयार होगा। इससे पहले कि आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल बटन को क्लिक कर दें ताकि आने वाली सारी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। यहाँ पे हमने लिया है बैगन। देखिए बैगन को हमने धुल लिया है और ये बैगन लंबा वाला है, आप चाहें तो गोल वाला भी ले सकते हैं, पर हमने क्या किया है लंबा वाला ही यूज किया है, इसलिए कि इजली सबके घर में जो है सब्जी के लिए ज़्यादातर लंबा वाला ही बैगन आता है। तो ये ना है कि मतलब हमारे पास जब गोल वाला बैगन हो तभी हम चोखा बनाएं, नहीं, ऐसा नहीं है। जब भी आपके पास लंबा वाला बैगन घर में अवेलेबल हो तो आप इस तरह से चोखा बना सकते हैं और बहुत जल्द झटपट में बिल्कुल दो मिनट में बन के आपका चोखा तैयार हो जाएगा। तो चलिए इसको हमने क्या किया है, पहले इसका छिलका उतार दिया है बैगन का। जैसे कि आप आलू का छिलका उतारते हैं ना, ठीक उसी तरह से बैगन का भी छिलका उतार दें। देखिए बिल्कुल आसानी से उतर जाता है। इस तरह से हमने छिलका उतार दिया और दो भाग में कट करके रख दिया है। अब चलिए इसके बाद क्या करना है, हमें एक कुकर रखना है। कुकर में एक चम्मच तेल डालना है, सरसों का तेल डालें क्योंकि सरसों के तेल का ही चोखे का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है, तो इसलिए हमने एक चम्मच सरसों का तेल डाला है। और ये चार टुकड़ा जो बैगन का था इसे भी हमने इसी में बिछा दिया है। दो खड़ा खड़ा आलू डाल दिया है, ध्यान रहे कि छोटा साइज हो, बहुत बड़ा ना हो। और दो टमाटर हमने इस पे रख दिया है। इसके बाद दस से बारह या पंद्रह जो भी है लहसुन का आप यूज ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि सर्दी का मौसम है तो सर्दी के मौसम में लहसुन ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। अब यहाँ पे हमने लिया है चार हरा मिर्चा है जिसे इसमें कुकर में डाल दिया है। और इसको क्या करना है, हमें थोड़ा सा फ्राई कर देना है अच्छी तरह से, ताकि जब हम इसका सीटी लगा दें तो ऐसा ना लगे कि उबला उबला। तो आप ये ध्यान दें कि थोड़ा सा इन्हें फ्राई करें धीमी आंच पे। आप देखिए हम चलाते हुए अच्छी तरह से फ्राई कर रहे हैं इसको। अब इसमें हमें क्या करना है, थोड़ा सा नमक डाल देना है ताकि इसमें नमी बरकरार हो। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉयल किया हुआ मूंगफली है और इसको हम डाल देते हैं करीब बीस से पच्चीस दाना। अगर आपके पास भुना हुआ मूंगफली हो तो उसको भी आप दरदरा करके और इसमें ऊपर से डाल सकते हैं, पर हमने बॉयल किया हुआ डाल दिया है।
और इसका भी फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है अपने आप में चोखे में। तो चलिए एक सीटी लगाने के लिए हमने कुकर बंद करके रख दिया है। अब देखिए एक सीटी रख लग गया है अच्छी तरह से, एक सीटी बस, ज़्यादा देर नहीं। अब आपको हम खोल के दिखाते हैं चोखा। देखिए आप, सारा बैगन जो है ना अपने आप में पानी छोड़कर और अच्छी तरह से गल गया। इसमें बिल्कुल भी हमने पानी एकदम नहीं यूज किया है। बहुत लोग हमसे कमेंट में पूछते हैं कि मैम आप कुकर में पानी डालती हैं। नहीं, हम पानी नहीं डालते हैं। अगर पानी डाल देंगे तो वो बिल्कुल बॉयल बॉयल तरीके का आपके जब खाएंगे ना तो फ्लेवर मुंह में बॉयल वाला आने लगेगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं, बिना ही पानी डाले सारा चीज़ हम एक अच्छा फ्लेवर देने के लिए भून के और सीटी लगाते हैं, तो वो अपने आप में चोखा बहुत बढ़िया होता है। अब यहाँ पे हमने क्या किया है, लकड़ी वाला जो मथनी होती है ना, जिससे हम लोग दही मथते हैं, देखिए उसी से हमने क्या किया है, अच्छी तरह से इसको मथ दिया है। हमारे चैनल पे चोखे का रेसिपी पड़ा हुआ है, आप लोग काफ़ी पसंद करते हैं और तरह तरह का चोखा आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। और ये चोखा तो बिल्कुल अपने आप में अलग ही बना है। अगर आप मेरे चैनल को देख रहे हैं तो बिल्कुल इस तरह का चोखा आप बनाएं, अपने घर में खाएं और मुझे बताएं कि खाने के बाद कैसा इसका फ्लेवर लगा। चलिए तो उसे हमने एक साइड कुकर को रख दिया ताकि ठंडा हो जाए। और इसके बाद यहाँ पे हमने एक कढ़ाई रखा है, कढ़ाई में एक चम्मच सरसों का तेल डाला है, आधा चम्मच जीरा है और देखिए आधा ही चम्मच हमने खड़ा धनिया डाला है। खड़ा धनिया बहुत बढ़िया लगता है, फ्लेवर बहुत अच्छा इसका आता है। तो चोखा में क्या है, खड़ा धनिया आप डाल दें और एक पिंच हींग डाल दें। आप सभी जानते हैं कि हींग पेट के लिए बहुत फ़ायदा है और काफ़ी स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। अब एक प्याज हमने बारीक कट करके रख लिया था और एक हरा मिर्चा है, इन्हें हम भून लेंगे अच्छी तरह से। भूनते वक्त ध्यान दें कि गैस का फ्लेम जो है हाई नहीं होना चाहिए, मीडियम आंच पे हो। अब देखिए लमसम भून गया है, लेकिन थोड़ा सा और हम इन्हें ब्राउन कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला है, थोड़ा सा जीरा मसाला है थोड़ा सा ही लाल मिर्चा पाउडर है, थोड़ा सा यहाँ पे हमने धनिया पाउडर डाला है, बिल्कुल थोड़े थोड़े मात्रा में डालें। अब यहाँ पे हमने मेन चीज़ डाला है, चाट पाउडर है, आधा चम्मच डाला है। इससे क्या होता है कि चोखा हमारा बिल्कुल चटपटा बनके तैयार होता है। चोखा तो अपने आप में बहुत ही अच्छा लगता है, पर अगर आप उसमें थोड़ा सा चाट का फ्लेवर दे देना तो वो चोखे में जान आ जाती है और बहुत बढ़िया लगता है बनने के बाद। तो चलिए अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा धीमी आंच पे सारे मसालों को अच्छी तरह भून लेना। आप देख लीजिए, आप अच्छी तरह से सारा मसाला भुना गया है। तब इसमें हम ट्रांसफ़र करते हैं जो चोखा हमने फेंट के रखा था। गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा कर दें। अब ये चोखा जो है हमने इसमें ट्रांसफ़र कर दिया और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। देखिए धीमी आंच पे मिक्स करें। अगर आपको ज़रूरत है थोड़ा ढीला खाने का, जैसे आप चाहते हैं इसमें थोड़ा सा आ, मतलब ढीला, जैसे आप रस्सा पसंद करते हो, तो थोड़ा सा इसमें आधा गिलास पानी डाल दें और पानी डालने के बाद अच्छी तरह से इन्हें पका दें। अब इसमें हम डाल दिए हैं धनिया की पत्ती और उधर नमक हम थोड़ा कम ही डाले थे, तो बैलेंस बनाने के लिए थोड़ा सा नमक हमने और यूज किया है। अब चलिए चोखा जो है अच्छी तरह से पक गया है और बहुत अच्छा खुशबू आ रही है। चलिए अब प्लेटिंग कर देते हैं। देखिए चोखा क्या मज़ेदार चोखा बना है। आप चाहें तो लिट्टी से, पूड़ी से, पराठा से, रोटी से बहुत बढ़िया लगती है बनने के बाद। तो एक बार ट्राई ज़रूर करें और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। इसमें धनिया का थोड़ा सा हमने गार्निश कर दिया और यहाँ पे अदरक का लच्छा है। तो फिर चलिए मिलते हैं अगले वीडियो।